सभी को नमस्कार, विपेसी मैंस अन्फैटिंग बैच में दो कोस्टन में लिखने दिया था, एक कोस्टन 1857 की करांती से संबंधित था, और एक कोस्टन ये आपका फुरत विभाजन जो कॉंग्रेस का था, उससे था, और ये उस ग्रूप में कोस्टन दिया गया था, जहां आपका हिस्ट्री का सब्जेक्ट पूरी तरह अन्फैटिंग में में करा चुका हूं, और मैं ये कोफन जानबूश के दिया था, कि क्या आप नए कोस्टन को किस तरह से हैंडल करते हैं, तो अभी तक जितना भी कॉंपी इस कोस्टन का आया है, मैं लगभग कोंपी चेक कि मैं चेक किया हूं, उसमें भटका है, भटका है कि कुछ न कुछ उसका टर्म मिसिंग है, आपने ये कोस्टन के हर एक डायमेंशन को फुल्फिल नहीं किया है, तो वहां आपको कम मार्स मिला होगा, तो इस वीडियो में मैं ये बताने का कोसिश कर रहा हूं, जिसने भी आन की टर्म को आप आइन्टिफाई कर रहे हैं, या उस की टर्म के कोडिंग आप अपने पेज में आंसर को लिख रहे हैं या नहीं, तो उसी का मैं डिसकूस करूँगा, तो वीडियो को देखिए ध्यान से, क्या आपने आनफर लिखने से पहले उतना चीज किया, जो मैं भी आपको बताने जा रहा हूं, तो पहला जो कफन आपका यहां पे है, कि 1857 के बिद्रोह में केवल सिपाही ही नहीं, ठीक, बलकि बिभिन प्रिष्ट भूमी के लोगों की भाधर देखी गई, इसके कारणा और इसके परिनाम क्या थे, इसका आपको लिखना है, तो सबसे पहले मैं बोलता हूं कि कोस्टन को एक बार दो बार परिए, अगर एक बार में कोस्टन समझ में आ गया, तो फिर एक बार पर लिजे, ताकि आप अच्छे से कनफर्म हो जैक नहीं, यही पूछा गया है, एक जाम होल में कभी कभी क्या होता है, हमने एक बार कोस्टन पर आ और जो समझ मैं लिखना फूरू कर दिया, जब आधा कोस्टन लिख लिए पता चलता है, तो कोस्टन का डिमांड ही ने था, हमें बटक गया, आपका टाइम भी गया, और बाकी तो आपका नमर भी कमी मिल पता चलता है, यह आपको सोचना परेगा, तो अगर अच्छे स्कुफन को पढ़ा जाए, पहला तो मैंन है कि 1857 की क्रांती रिवोल्ट ऑफ 1857, ओके, फिर यह सिपाही बिद्रो नहीं था, इसमें सिपाहियों की भागदाई नहीं हुई, अलग अलग बेग्राउंड के लो पढ़ेगा, तो ऐसा आप क्या सोचे थे, ऐसा आपको सोचना पढ़ेगा, और जैसे आपने सोच लिया, मोटा मोटी एक रफ ड्याग्राम या रफ में ये काम कीज़ा, हमको भूमिकात 50 वर्ड लिखना ही लिखना है, केबल सिपाही ही नहीं, 20-25 वर्ड यहां भी उज़ क करना है, तो यहां आप 150 वर्ड को लिखेंगे, और फिर परिनाम को भी लिखना है, यहां आप 17 वर्ड में आप इसको करेंगा, फिर अंतिम में 50 वर्ड में निश्कर्स भी, तो आन्फर लिखने से पर इतना एक मोटा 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 को खाखा तैयार होना चाहिए कि नहीं, मै इस आंसर को इस तरह से अप्रोच लेके लिखने जा रहा हूँ, तभी आपको एक बहतर मास आएगा, और मैं हर एक वीडियो लेक्ट यही बताने की कोशिस करना, फिर भी कई लोगों ने जब आन्फर लिखा है, तो इस पार्ट को छोड़ दिया, सिपाही नहीं बलकि दिलों की सुरुवात, क्या करता हूँ, मंगल पांडे या फिर या मिरेट से सुरू होता है, और बाकी आग में, आगे कई सारे जो डेजिमेंट के भी सिपाही इसमें भाग लेते हैं, लेकिन अलग अलग बेग्राउंड, चाहे वो राजा महराजा हो, या आपका किसान हो, मजदूर हो, आदिवासी की भी भूमिका, हमको इसमें देखने को मिलती है, आपको एक्जामपल देना प्रतब, अखिरी भागदारी क्यों हुई, तब इनके कारणाओं को चटा करना प्रतब अंती में परिनाव, और मैं एक चिए हमसा बोलता हूँ, इस क्वेस्टन जितन फ्लो होना, आंसर में क्या होना, फ्लो, एक आंफर होता है कि आपका पिछला लाइन, और अग्रणे में कोई मैच नहीं है, उसको बोलते हैं कि फ्लो मानफर नहीं है, फ्लो का मतलब यह हुआ कि आंफर क्वेस्टन, आंसर का स्टार्टिंग फिले कि अंतिम वर्ड तक आप लिया, तो आप इसको कैसे लिखा जाए, इस पर बात करते हैं, एक आप लवब पचास वर्ड के आसपास एक भूमिका तयार कर लेंगे, और 1857 की क्रांती का काफी भूमिका इंडिक्शन कैसे लिखा जाए, इसका मैं अल्री डिस्कस कर चुका हूँ, चुकि यहाँ पे में अलग अलग लोगों की भागदारी, कारण और परिनाम से संबंधित प्रस्न है, तो आप एक भूमिका वही की 1757, पलासी बिजे के बाद और से लेकर 1857, तो सव बरसों की जो बिटिस की जो पॉलिसी थी, खास करके सुफनकारी पॉलिसी थी, उसी के खिलाप उठ खरा होने वाला भारतिय लोगों को दरा ये एक फर्स्ट अजादी की लराई काई संगाम था, ठीक न, एफेक करके, और जिसमें की उत्तर, नौर्थ, और मोटा मोटी मद भारत के छेत्रों में इसका फैला, जिसमें सभी वर्गों की भागदारी था, जिसका करण कहीं न कहीं बिटि तक इस विद्रों की सुरुवात की बात है, ये बात सही है कि कार्तुष की घटना, आप बोड़ी पार्ट में आएंगे, क्योंकि आपको जो इंट्रडेक्शन आपने लिखा है, उसको यहां से लिंक भी करना है, अब यहां पर लिखेंगे, जहां तक इस विद्रों की सुर अगल पांडे का जिक कर दें, फिर उसके बात जल्द ही चिनगारी कहां मई में पहुंच गई मेरट में, ये मार्स में घटना हो रहा है, ये मेरट में में हो रहा है, और फिर ऐसे करके कई और धनापोड़ी एडिमन तक ये और भी कुछ रिजिमन का पर एग्जाम पहल दे आप देखिए मुगल वादसा को राया बनाया गया ठिक नहीं नेता बनाया गया, फिर आप कई रजबारे भाग लिए, जांफी करानी, लखनावम देखिए, अजत बेगम महल भाग ले रही है, कानपूर में नना साहिब हैं, फिर आरा में बिरकुवर सिंग हैं, फिर किसा सिपाही ने शुरू किया, नो डॉट है, बट इसमें जल्द ही, चुकि बिर्टिस का जो सोब बरसां का पोलिशी था, इसमें ना सिर्फ सिपाही, बलकि हमारे देश के जो आम लोग थे, रजवारे थे, या जो जितने भी किसान, आदिवासी, सब कहीं न कहीं प्रभावित थे, तो आप अलग-अलग बेगरॉंड का सिप एक्जाम्पल देके लिख दें, और मैं यहां लिख दें, असी पाही में लगए 20 वर की हां, 20 वर पर 25 वर यूच करें, अब फिर डिफ्रेंट डिफ्रेंट बेगरॉंड के लोगों ने भागदारी के 80 वर को लिख दें, यह हुआ कि आप जो कुस्तन को पूछा जारें, उसके आप की टर्म को पहचान गया है, और इसमें आपको अच्छा मास मिले का चांस है, तब आप लिखां कि उपरोग सारे लोगों ने जो इसमें भाग लिया, इसके पीछे वजह क्या थी, आप अगर वजह किया, काउच की च परवार नहीं आपके आनफर में, फ्लो नहीं है, उस पर फोकस करना है, और अनफराटे के मतलब यही होता है, ठीक न, तब आप अपने कारण को लगभग वही, 150 वर्ट के प्रोक्स, काउज या कारण में आएंगे, जिसमें आप लिखेंगे, राज नितिक कारण से बॉक् इस पर फोक्राटे काण से बहुत यहां, इस बुक्त करता लिखेंगे, बहुत है पताया था, आप यहां, पाउच्छा पोईंट यहां कारण में लिख देंगे, और अन्तिम निसकर्स की इस पर कारण अगर का जाए, तो यह है, इस बिदरों में, भारतिय जन्मान स्थ के क कई लोगों ने भागदारी किया और आगे के नेशनल मुव्मेंट में कही ना कही इसका एक आतस्क रूप में आगे हमको देखने को मिलता है और आज भी यह विद्रो या एकरांती हमारे भारत यह फ्ततर संगर्स में पढ़ेना का फ्रोथ है ऐसे करके आप आनफर को एक खतम कर सकते हैं तो मैं फिर से बताना चाहता हूँ जब भी कभी क्वेस्टन लिख है तो उसके हरे एक टर्म को हलका हलका डिफाइन करते हुए जो मैन की टर्म है उसको भी लिखा और अंती में एक अच्छे निश्कर्स की वराब पहुंचे तो फिर से इसमें क्या करना है आपक फिर सिपाही ही नहीं हाँ सिपाही ने स्विख्या फिर सिपी लिख लिया ने भाग लिया वह लिखिए तब इसका की लोगों ने भागे लीकिया इसके पीछ्य मुए वजय है 1001 बजय के प्रॉक्स लिख सकते हैं और जब भी आनफर लिख तो आईसा एक मोटा मोटी खाखा तयार कीजिए अपने जहां भी रफ में भी कर लीजिए कि हमको इसमें इतना अगर यह एगर हैविट अभी डाल लेंगे एक्जाम होल में यह निस्थित होके रहिए कि भले ही आपको ल लास्ट क्वेशन लिखने के लिए मात 10 मिनट ही बचा है या लास्ट टू क्वेशन लिखने के लिए मुश्किल से 20 या 25 मिनट ही बचा है अईसे समय में यह आपको देखिएगा काम देगा ठीक नहीं और यह 67-68 लो जाकर पूछिए जो जो आप भी पैसी एक्जाम निकाल हारतिय रास्ट इंडियन नेफनल कॉंग्रेस के भीतर कहीं न कहीं आडियलोजी या विचार धारा और जो नित्वित करने के स्टायल या सैली के टकड़ों के कान हुआ आपको पता है इसका देखिए मैं टर्म यहां पे की टर्म पता चल गया हाला कि इफने सोट टर्में अ उद्य हुआ और भविस्ट के मुव्मेंट आंद्रन और नेताओं पर भी परभाव सामिल था इसका आपको क्या करना है एक जमाइन करना है तो कहने मतलब है कि आप कोफन को फिर से पर यह जब को फिर से परेंगे तो कई तरह आपको की टर्म आइडेंटीफाई को पहला कि आपका कौन सा विभाजन है सूरत किसका कॉंग्रेस का आप मोटा मोटी यह है दूसरा क्यों हुआ क्योंकि बिचारधारा मतलब कि यहाँ पर आडेलोजी और लिडर्शिप स्टाइल में कहीं न कहीं जो है न क्लैस था बिचारधारा की टर्म है और नत्युत सेली भी है फि इतना की टर्म अगर आप एक लिखने से पहले अगर सोच लिए थे आपका दिशा सही है नहीं सोचे थे तो दिशा को बदलिए और जो मैं बता रहूं उर्फ रास्ते पर चलना चाहिए आपको ठीक नहीं तो अब यहां पे जितना भी की टर्म आपने आइडेंटिफाई कि या आप सब को तो लिखना पड़ेगा और मैं कई कॉपिम क्या देखा इसका इत पुरा गायव है यह भी गायव है यह लिख के खतम करने ही आंसर हो गया क्या अधूरा ऐसान फर्णा लिख है अब अगर सब्द कहां कहां कितना खर्च करना है आप भूमिका में 40-50 वर्ट क पर सकते हैं इस दोनों में आप 80-100 वर्ट का सब्सक्राइब जा सकते हैं 100 टर्म में कम्योर हुआ 40-50 वर्ट में जा सकते हैं लॉंग टर्म जो जितना भी की टर्म है तीनों इसमें आप लगभग देखिए सब्द तो मैंने रखता है लेकिन सबसे बरा मैंने यह रखता है कि आपने जो पूछा है क्या उसको टच किया है या नहीं किया इस चीज पर फोकस कीजिए तो कैसे लिखा जाए तो आईए बात करता हूँ सबसे पहरे देखे, कई लोगों का मैं पढ़ा इसका introduction, introduction according to question नहीं, कैसे देखे, एक चीज़ तो यहाँ ए भी तो है, Indian National Congress, भारते राष्टे Congress, समझ रहे ना, तो आप देखे इसका भूमिका कैसे लिख सकते थे, introduction कैसे लिखते, ऐसे लिखते हैं, मुटा मुटीफ, कि 1880 में Indian National Congress का अस्थापना जिस उद्देश से हुआ था, उद्देश क्या था, देश के लोगों को राजनिती गरूपर एक फुलेट फॉर्ण परदान करना, मंज परदान करना, और सरकार की सोचन कारी निती के खिलाप, सरकार के सोचन कारी निती के खिलाप, देश को एजुड कर और कहीं न कहीं अजादी की और अगरसर करना, ये इतका मेन उद्देश था, लेकिन 15-20 बर्स के बाद, अपर 20 यहां पे, कॉंग्रेस के भीतर, कुछ मतवेद दिखाई परता है, जिसका परिनाम क्या था, सूरत विभाजन, या भूमिकाम लिखे, तब अगर हम इस विभा करनाम को दिखाई परता है, जिसमें एक आपका है, कि इन कॉंग्रेस के नेताओं के बीच में बिचारधाराओं का मतलब की, उदारबादी, मोडरेट लोगों के बीच, और एक्स्टमिस्ट और अगरमदल के बीच, ठीक न, अब यहां पे, इन दोनों के कुछ बिचार क्य क्या थे, इनका विचार यही था, इनको बिटिस्ट की नियाय प्रियता में बिश्वास था, समझे, और यह जो है, बिद्रो को, आंदोलन को यह उच वर्ग तक ही सिमित रखना चाहते थे, ठीक न, तो इनका लिए अगरमदल एक्स्टमिस्ट का तो बिलकुल अलग था, इ जो उदारवादी लोग जो मोडरेट जितने भी नेता थे, यह समयधानिक दाइरों में रहके काम करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं, जो गरमदल हैं, यह चाह नहीं, अगर हमको आवसकता पड़े तो नहीं, समयधानिक दाइरे से बाहर निकल के हम आगे बढ़ाएंगे, त क्या चाहते थे, पूरे देश में मुवमेंट को फदर सी फैला ना है, तो यहां आपको लिखना पड़े, और एक दो नेता का नाम लिखे, लाल बाल पाल का लिखे, तो अब इन दोनों को टर्म को डिफाइन करेंगे, तो अब यहां लिंक करेंगे, कि इन चीनों की वज़ क्यों? क्योंकि इस समय आप देखेंगे, जैसे ही सुरत का वहन हुआ, सरकार ने दमन की नीती अपनाई, कई कानून एक्ट पारित किया, चाहिए प्रेस पर भी परतिबन लगाया, और भी सभा लगने पर परतिबन करा दिया, तिन चार कानून लाया अंग्रेजों नहीं सम ले लिया, सन्यास ले लिया, ठीक, उसके बाद इसमें देखिएगा, बिर्टिफ ने क्या किया, 1909 में माले मिंटो एक्ट के जरिए जो है ना, हिंदू और मुफल में बाटने का विनों ने काम किया, तो जो इन्यफनल मुहमेन जो है ना, कहीं ना कहीं, लगवा साताथ वर के लिए मेरा क्या पर गया, कमजोर, 1915 तक इसके सर्चा करेंगे आप, तिर अब सौट टर्म में ठीक है, कमजोर किया, विक किया लिख दिया अपने दिजार पॉइंट में, लेकिन अब लिखेंगे, बट अगर हम लॉंग टर्म इंपेक्ट की बात करें, तो पहला हम को क्य लिखना की टर्म, जन आधारित राजनिती का विकास, जवलेफमेंट ओफ मास बेस पोटिक्स, दूसरा क्या है, उग राष्ट बात का उदय, और भविष्ट के आंदरनों और नेताओं पर पड़वा, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट या नेता का भी लिख आधार पोटि को लिखेंगे, तो पहला यहां लिखेंगे कि मास मुइंट आप देखेंगे आगे जाके क्या हो धा है, कि हमरूल मुविमेंट हो रहा है, नेफनल और सहयोग मुविमेंट, आप यहां इसको जिक्रम कर देंगे, ठीक ना, फिर आप देखेंगे कि 1907 के बाद हमारे देश में कुंछ ग्राय करन्तिकारी मुंहेंन बंगाल में हो रहा है महराश्ट में भी हो रहा है बिहार में पंजाब में हो रहा है आप उसकी भी चर्चा तो करेंगे क्योंकि पर स tour अब हो घब немत रहें बिहार में खुजराम बोस्ताव का इसी समयकाल है ठीक नहीं फिर पंजाब में जो है तो यहां पे करांतिकारी का दे देंगे अब लिखेंगे इसके अलाबा भी अगर हम फ्यूचर की बात करें मुवमेंट पे देखिए कॉंग्रेस का जो विभाजन वाउनी 107 में सुरत तो कहीं न कहीं बीचारधारा की अधार पे था और काम करने की सैली पर था तो आगे तेखिए क्या गांधी जी जो निफ्तन मुवमेंट चला रहे हमारे देश में गांधी जी ने एक काम यह किया कि जो गरंडल और उदारवाद दोनों का जो विचारधारा जो काम करने की सईली धा दोनों को मिलाकर चलते हैं। जान देने को भी तैयार हो जाते हैं कुई इन्या मुवमेंट में नहीं बोलते हैं कि या तो मैं जिन्दार होंगा तो बिर्टिस सरकार तो कहने का मतलब यहां है गांधी जी आगे जो भविश्क के जो जितना भी मुवमेंट हुआ इस सुरत भ्याजन हमने सीखा और अगर कॉंग्रेस के आंदर अगर कहीं भी मतभेद होता था आगे जब देखा गया तो यह लोग आपस में विचार रजनस करके कॉंग्रिफ ना टूटे इस पर फोकस करते थे ठीक नहीं तो एक सहमती अधारित राजनिती आगे के पोलिटि यह हम आपस में लड़ जाएं ऐसा आगे कॉंग्रिफ के नेता करने से बचते हैं यह कहीं न कहीं क्या आपका लॉंग टर्म इंपेक्ट नहीं है हमारे नेफनल मुवमेंट पे यही तो आपको लिखना है फीचर मुवमेंट पे और यहां तक की नेताओं पर भी देखिए जो भी चीज़ें यहां पे चाहे वो मोडरेट के नेता थे या गरमदल वाले थे इनके चीज़ों को इनके जो इनके काम करने के तरीकों को भी अपना रहे हैं बाल गनत दिलग जी का देखिए आगे के नेफनल मुवमेंट में गांदी जी भी उनके फैली को बराई करते है कभी को उनका यूज करते हैं यही आपको इस वाले में कि भविस जो आगे का जो फीचर मुवमेंट था उसमें भी और नेताओं पर भी इसका जो है न अच्छा खासा आपको पर बहुत दिखाई परता है ठीक ने और खाफर के यहां पर उत खासा बंगाल का जो सुदिसी म करते हैं तो कहने का मतलब यहां यह है कि आपको इन सारे चीज़ों को ऐसे करके डिफाइन करना पड़ेगा अंति में एक निश्कर्श हो ही कि सुरत बिभाजन कॉंग्रेस के अंदर कहीं न कहीं बिचारधारा और सैली को लेके जो बिभाजन हुआ था आगे इसने इसे एक सीख लेके कॉंग्रेस आगे बढ़ी और अंतित्य उन्सों फटाइम देश को क्या मिली आजादी मिली देखिए यह गलती हुआ आगे इस गलती को दोहराने से बसते हैं आपका निश्कर्श भी इसी ओर होना चाहिए तो इतना अगर आप पहले सोच लिए थे और ऐसे अग है था इसको फिल फिल लिखने के ज़र्वत है आगे जितना भी कॉफर में दोंगा इस तरह का प्रीज आफे रिक्वेस्ट है की आंसर को अच्छे से परिए की टर्म डिफाइन एडिन्टिफाइ कीजिए तब हर एक चीज को बारी बारी फिल कीजिए और सबसे बड़ा ची अब बाकी हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में थेंक्यू